अक्सर देखा जाता है कि सुबह सुबह नाश्ता बनाते वक्त हमें यही परेशानी होती है कि आज हम नाश्ते में ऐसा क्या बनाएं जो हेल्दी भी हो और सभी को बहुत पसंद आए। तो फिर आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ज़्यादा हेल्दी, सुपर सॉफ्ट और खूब सारी सब्जियों से भरपूर एक ऐसी इडली की recipe जो सभी को बहुत पसंद आएगी और जिसका स्वाद लाजवाब है। और साथ में बनाएंगे एक टेस्टी चटनी की recipe. तो इस recipe को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर moong dal लिया हुआ है एक कप, जिसको मैंने 20 से 25 मिनट के लिए भीगने के लिए छोड़ दिया था। इधर हमारी मूंग की दाल बहुत अच्छी तरीके से भीग चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इसे एक छलनी में निकाल लेंगे ताकि इसका सारा पानी निकल जाए। अब हम क्या करेंगे, इसे मिक्सर जार में डाल लेंगे और साथ में ही हम डालेंगे आधा चम्मच नमक और कुछ हरी मिर्च जिसे छोटे पीसेस में कट करके लिया है। थोड़े से मैंने डाले हैं अदरक के छोटे-छोटे टुकड़े, कड़ी पत्ता, इसका टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है। और ढक के हमें इसे पीस लेना है और बीच-बीच में इसे थोड़ा सा हमें चला लेना है ताकि दाल आसानी से पीस जाए। इसमें हमें यहाँ पर पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है और ढक के हम इसे फिर से पीस लेंगे। इधर आप देख सकते हैं हमारी दाल जो है ना बहुत अच्छी तरीके से पिस चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इसे एक दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। इधर मैं इसे दूसरे बर्तन में निकाल रही रही हूँ और थोड़ा मैंने यहाँ पर पानी डाल के मिक्सर जार में इसमें थोड़ा सा डाल लिया है। और यहाँ पर मैंने दो बड़ा चम्मच दही लिया है और इसको मिक्स करते हुए हमें एक से दो मिनट के लिए यहाँ पर फेंटना है। इधर आप देख सकते हैं मैंने दही को इसके साथ बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे। अब हम एक चटनी बना के तैयार करेंगे। यहाँ पर मैंने लिए हैं मीडियम साइज़ के चार टमाटर। इसे हम दो पीसेस में ऐसे कट कर लेंगे। सारे टमाटर को मैंने कट कर लिया है। अब इधर मैंने पैन में डाला एक चम्मच तेल। तेल के गर्म होते ही इस टमाटर को हम इसमें डाल लेंगे। इधर टमाटर को हमें दो से तीन मिनट के लिए थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है, यानी कि जब तक थोड़ा सा ये पक ना जाए तब तक हमें इसे सेक लेना है। इधर आप देख सकते हैं टमाटर बहुत अच्छी तरीके से पक चुके हैं, इनमें ब्राउन लेयर हल्की हल्की आ चुकी है। अब हम गैस को ऑफ कर लेंगे और इन्हें ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब स्टीमर में हम डाल लेंगे एक गिलास पानी और इसे स्टीम होने देंगे। तब तक हम इडली मोल्ड में तेल लगा के तैयार कर लेते हैं ताकि इडली हमारी आसानी से निकल जाए, चिपके नहीं। ऐसे फैलाते हुए तेल को लगा लेना है। अगर आपके पास इडली मोल्ड नहीं है तो आप इसे छोटे-छोटे कटोरे में भी बना के तैयार कर सकते हैं। इधर हमारी दाल भी बहुत अच्छी तरीके से फूल चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे ग्रेट किया हुआ गाजर और बारीक बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। बहुत टेस्टी लगती है ये डाल के। आप और भी सब्जियां इसमें ऐड कर सकते हैं। सब्जियों को डालने के बाद हम इसे एक मिनट के लिए ऐसे लगातार चलाते हुए बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे।
ताकि सारी सब्जियां इस दाल के बैटर में बहुत अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएं। मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें डाल लूँगी आधा चम्मच इनो। इससे इडलियाँ हमारी फूलेंगी और सॉफ्ट भी बनके तैयार होंगी। इनो को एक्टिवेट करने के लिए मैंने यहाँ पर डाल लिया है थोड़ा पानी और यहाँ पर हमें बहुत तेज़ तेज़ नहीं फेंटना है बैटर को, बस मिक्स कर लेना है इनो डाल के एक से दो मिनट के लिए। इधर मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अब हम एक एक चम्मच इस बैटर को इसमें डाल लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि इडली को फूलने के लिए भी स्पेस चाहिए। ऐसे टैप कर लेंगे और इधर हमारा स्टीमर भी बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे इस इडली स्टैंड को इसमें रख देंगे और 10 से 15 मिनट के लिए इन्हें पकने देंगे। तो इधर जब तक हमारी इडलियाँ पकेंगी तब तक हम चटनी बना के तैयार कर लेते हैं। इधर टमाटर भी बहुत ढंग से, अच्छे ढंग से ठंडा हो चुका है। इसे मिक्सर जार में डाल लेते हैं। कुछ मैं यहाँ पर डाल ली हूँ अदरक के छोटे-छोटे टुकड़े, हरी मिर्च दो, कुछ करी पत्ता और चटनी का टेस्ट बढ़ाने के लिए कुछ मूंगफली के दाने। ये भुनी हुई मूंगफली है। नमक डाल लेंगे और एक चम्मच मैं यहाँ पर डालूंगी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। थोड़ा पानी ऐड करके हमें इसे पीस लेना है। इधर मैंने इस चटनी को पीस लिया है। अब हम इसे दूसरे कटोरे में निकाल लेते हैं। ये मैंने निकाल ली है चटनी। थोड़ा सा यहाँ पर पानी ऐड कर लेंगे और अब मैं इस चटनी के लिए एक तड़का तैयार करूँगी। पैन में डाला एक चम्मच तेल। तेल के गर्म होते ही मैंने इसमें डाल लिए सरसों के दाने यानी कि राई। कुछ कड़ी पत्ता डाल के इसे चटकने देंगे। इधर हमारा तड़का बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब हम इसे डाल लेंगे चटनी में। इसे डाल लेते हैं इसमें और बहुत अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं कितनी टेस्टी चटनी लग रही है और खाने में भी इसका स्वाद लाजवाब है। बहुत आसानी से बन जाती है। इधर हमारी इडली को भी 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। इधर ये बहुत अच्छी तरीके से पक भी चुकी है और ढक के हम इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। और इधर मैंने निकाल लिया है। ठंडा होने के बाद ही हम इसे डिमोल्ड करेंगे। जब ये थोड़ी ठंडी हो गई है तो मैं इसे चाकू से इस तरीके से इसके किनारे साइड कर ले रही हूँ और इससे ये आसानी से निकल जाती है। इधर आप देख सकते हैं कितनी फुली फुली और स्पॉन्जी इडली बनके हमारी तैयार हो चुकी है। सारी इडलियों को मैं इसी तरीके से निकाल के रख लेती हूँ। देखिए आप देख सकते हैं खुद ही कितनी अच्छी जाली बनी हुई है और खाने में ना इसका स्वाद लाजवाब है, बहुत टेस्टी होती है इडली। एक बार बना के आप ज़रूर ट्राई करें। बहुत सॉफ्ट बन के तैयार हुई है हमारी इडली। ये देखिए, देख सकते हैं आप।
ये हमारी सुपर सॉफ्ट, बहुत ज़्यादा हेल्दी moong dal की idli बनके बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं, ये देखिए ये चटनी है। एक बार बना के आप ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। धन्यवाद।